हालो दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहारी मीडिया न्यूज चैनल पर एक बार फिर से आज किस वीडियो में हम बिहार के टुडे ब्रेकिंग न्यूज 15 बड़े ख़वरों के बारे में जानेंगे तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर करते और आप बिहार के किस जिले में रहते साथ हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पहले कबर बिहार और पूर्वी उपी में चकरवर्ती तुफान आसानी को लेकर अलाट जारे तेज हवा की साथ होगी बारिस जहां चकरवर्ती तुफान आसानी की आसंगा को देखते वे आपदा परबंदन विभांग ने जिलों को अलट मोड में रहने को कहा है विभांग ने कहा है कि इस तुफान में निवटने के लिए हर संभव आवसक करवाई की जाए और सतत निगरानी रखी जाए इस बावत विभांग के ओएशडी संदीव कुमार के और से सवी जिलादी कारियों को पत्र भेजा गिया है विभांग ने कहा कि मौसम विभांग ने अलट के मैदम से सुचित किया है कि आसानी चकरवर्ती के उत्पति बंगाल के खाड़ी से हो रही है इससे पश्चिम मंगाल ओडिसा आंदर परदेश से प्रभावित होने के चेतावनी दी गई है बिहार में भी इसका प्रभाव पड़ सकता है इसके मद्द ने जरी विभांग ने कहा कि आसानी चकरवर्ती से उत्पति के आलोग में बिहार के कई जिलों में तेज या हलकी हवा के साथ हलकी या मैदम बारिस के बजरपाद के साथ होने की समावना है अगली बड़ी खबर अब नेजी अस्पतालों में भी गंबेर टेवी मरीजों का होगा मुप्त में इलाज नितिय सरकार के स्वास्त मंत्रे मंगल पाने की घोसना के परतम चरन में राज के कुछ प्रमुक नेजी अस्पतालों से इस समद में बात हुई है सौमार को स्रिपाने ने कहा कि नेजी अस्पतालों में टेवी के गंबीर मरीजों का इलाज खर्चिला होता है इस कारण गरीब तबगों के इलाज में परिशानी होती है ऐसे में अस्पतालों में मुप्तिया सिमित खर्च पर इलाज की सुविदा मुहाय करे जाएगी अगली बड़ी कबर डिप्लोमा सर्टिफिकेट परवेस परतियोगिता परिचा की डेट गोसित 17 माई से bcecboard.bihar.gov.in पर शुरू होंगी आवेदन जेथ We komme, बिहाइगात परवेस परतियोगिता परिचा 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 20-22 की लिए फौर्म बने की दिधि जारी कर दी है ऑल लाएवेदन आवेद Duck की प्रकृरिया 17 मैंस सुरू होगी फौर्म बने की अंतिम दिधि 7 जुन है शलान से payment की अंतिम दिधि 8 जुन है ओलाइन पेमेंट किती थी नो जून रखी गई है आवेधन फर्म में 10 से 12 जून तक राद 12 बज़े तक सुधार कर सकते हैं सामायन अभयारतियों के लिए एक जार रुपी तदा अभयारतियों के लिए पांस रुपी रखे गए हैं वोई PCMV के लिए 1100 रुपी देने होंगी इसके अलावा अभयारति आएने कोर्सों में भी एड्मिसल ने सकते हैं परवेश परिशा में सामिल होने के लिए स्टुडेंट ओलाइन फर्म bcecboard.bihar.government.in पर जाकर आवेधन भर सकते हैं अगली बड़ी खबर बिहार में घर फ्लेट का निर्मान कराने वालो को जल्द रहत मिलने के आसार बिहार सरकार कम करने वाली है बालो की किमते जह राज में जल्द या अस्मान छोते महंगाई के मार जहल रहे घर फ्लेट का निर्मान कराने को रहत मिलने के आसार है खास कर प्रदेश में बालू की किमत नीचे जा सकती है बिहार राज खनीज बिकास निगम ने बचे वे लगबग सौ बालू घाटों के निलामे प्रक्रिया सुरू की है ये बालू घाट प्रदेश के पटना भोजपूर और अंगाबाद रोतास गया जमोई लखिसराई सारन अरोल, बेतिया, बकसर, बाका और किसंगन जिलों में है बियार खनीज बिकास निगम के तैयारी जून से पहले इन बालू घाटों में खनन सुरू कर देने किया ताकि एंग्टे के आदिसों के तहद बालू के खनन पर रोक से पहले की आउदे में इसे पुरा कर लिया करनन के करन मांग के मुताबिक परियाब्द बालू बाजार में अपलब दो सकेगा इसे किमतों में कमी के आथार भी है। लेकिन किसानों का इससे काम नहीं चला तो फिर से राज सरकार अपने योजना लाने जा रही है। माइटी कोलेज में हो रहा है यहां बुकाम के लिहाज से आति समीदन से लिस्मिक जोन चार वह पांच में आने वाले बिहार के दिकान से जिलों में खत्रों की अग्रेम चेतावनी जारी की जा सकेगी आप्दा प्रवंदन प्रदिकार एवं बिग्यान एवं प्रोदकी गोपाल गंजव चप्रा में बिएस्टीन टावर लगाया जाएगा बिएस्टीन टावर दर्ती के कमपन का उसी तरह आइदन करेगा जिस रमानों के दिल की दड़गन की गिंती होती है आइदनत में दर्ती के कमपन के परवर्तन को रिकोर्ड किया जाएगा इसके आधार परे नियुन्तम समय में भुकम का पुरानुमान चेतावनी के साथ जारी किया जाएगा। वीर कुवर सिंग कोलेज केंदर से जोड़े अधिकारियों पर हुई है। अगली वड़ी खबर बिहार के कॉलेज में होगी बंपर बहाली तृत्रिय सेनी के कर्मियों के नियुक्ति के लिए सरकार ने मांगी है रिक्तिया। जा तकरिबन 22 वर्सों के बाद परदेश के सबी अंगेबूत महाविदालों में तृत्रिय सेनी के कर्मियों के नियुक्ति होगी। इन कर्मचारियों के नियुक्ति अवर सिवा चैन परसद से होगी। माना जा रहा है कि ऐसे कर्मचारियों के रिक्ति तकरिबन 7 हजार है। पांच वर्सों के सेवा विस्तार और मिल सकेगा। पांच मैं को पटना में साथ संक्रमित पाए गए थे। अगली बड़ी कबर रेलवे ने आज से सुरू कर दी साधी के लिए पूरी कोच को बुक करने की सुविधा। या रेलवे ने कोच बुक करने के लिए आदेश जारी कर दिया है। या सुविधा फिर से 10 मैं से बहाल होने जारे है। किया सुविधा पाले भी थे लेकिन कोरोना काल की बज़े से इस बर पर्तिवध लगा दिया गया था। कोरोना काल के समाप्त होते ही और समय ने गति से जीवन का पया चलते ही रेलवे ने बहुत अब आप कोच बुक करने की चोड़ दे दी है। रेलवे ने गुरूप डिकर्ड बुकिंग की जोड़ी प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए साधी के साथ तीरत यात्रा ओफिस टोर इसकुल कॉलेज पिकनिक के लिए पुरा कोच बुक करना आसान हो गया है कोई भी वेक्ति अपने नजदी की स्टेशन से इस काम को पुरा कर के सपर का अनंद ले सकते हैं अब सड़कों पर नहीं चला पाएंगे लहरिया कड बाइक एनच एसेच पर स्पीड गन के साथ तैनात रहेंगे अधिकारे लगेगा जुर्माना जिहां बिहार के रोड पर लहरिया कड बाइक चलाने वालों के नकिल किसी जाएगे परिवहन बिभाग लहरिया कड बाइक चलाने वालों के धर पकड के लिए बिसेस मॉबाइल टीम का गठन करेगा बिभाग ने इसके तैयारे पूरी कर लिया और जल दिया टीम पटना से पूरे राज में काम करने लगेगी अधिकारियों के अनुसार हाले के समिक्चा करम में पाया गया है कि राज में हो रही सड़क दुर गठनाओं में एक कारन लहरिया कड बाइक पे चलाना है इसकी जद में आकर कई लोग अपना संतुलन खो देते हैं और हादसों के सिकार हो जाते हैं ऐसे चालोकों पर जुर्माना लगाने और पकड़ने के लिए जीलों में स्पेश सजार से जादा पद खाली जी अविहार के प्राथा में कि स्कुलों में सिक्चक नियोजन प्रक्रिया को लेकर राज सरकार ने बड़ा फैसला किया है अप्राथा में कि स्कुलों में छटे चरन के सिक्चक नियोजन प्रक्रिया नहीं होगी एने स्कुलों में आदे से नहीं बढ़ाने का फैसला किया है विवाग ने चटे चरन के प्रारामिक नियोजन को खतम करने का फैसला लेते हुए इस चरन के बची भी और इस दोरान बची ने रिक्तियों के अधार पर साथवे चरन के बहाली के तैयारी भी आरम कर दी है बिहार के 389 मायदमिक विदालों में इस्तापित होंगे दो-दो स्मार्ट कलास, कंप्यूटर और प्रोजेक्टर से होगी पढ़ाई जहाराज सरकार ने सरकारे विदालों में भी प्रतिश्टिट नेजी स्कुलों की तरह ही आदोनिक स्विदाय उपलब्त कराने की दिसा में कदम बढ़ा दिया है लोगों को मिलेगा केवल जावल जहार में गेहू नियूंतम समर्तन मूली से अधिक पर भीक रहा है किसान Всё सरकारे अजंसियों को गेहू बेचने के बदले आम कारोबारियों और बड़े कॉर्परेट को अधिक दाम पर बेच रहे है इसका सिधा असर सरकार द्वारा की जारी करीदारी पर पड़ा है इसको देखते वे सरकार ने इस रभी सिजन के लिए ना केवल गेहूं खरेद के अपने लच को कम किया बलकि पीम गरीब करियान आन योजना के तहद माई से सितमर के बेज लोगों के केवल चावली देने का नेने लिया है राज के लिए निर्धारित गेहूं चावल के कोटे को संसोदित कर दिया गया है आप लोगों के इस योजना के एक तहद केवल चावली मिलेगा पहले बिहार के लिए 1.7 लाग टन गेहों और 2.6 लाग टन चावल का आवन टन किया गया था जिसे बाद में बदल कर 4.3 लाग टन चावल कर दिया गया है दर असल गेहों के किमत बढ़ने के पीछे रूस और युकरेन यूद और फरवरी मार्च में तापमान जौरत से अधिक बढ़ने के कारण कम पैदावार बड़ा कारण है रूस और युकरेन दोनों ही गेहों के बड़े नियरातक देश है लेकिन यूद की वज़ा से इन्हें देशों में भारत में गेहों आयात नहीं हो पा रहा है वह अधिक तापमान के कारण भी गेहों को उतपादन कम हुआ है पिछले साल के तुलना में रवे के इस सीजर में केहों के पैदावार में 15-20 पिजिक की कमी आई है आज की लब का स्वाल बताए कि BPSC सरसोटी पर इच्छा के पेपर आउट होने का सबसे बड़ा कारण क्या है इसका जवाब आप हमें नेचे कॉमेंट करके जरूर बताए